Hello friends, welcome to electrical doubt problem. आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे टाइम रिस्पॉन्स एनालिसिस। ये हमारा न्यू टॉपिक है। ओके, तो सबसे पहले हेडिंग डालेंगे time response analysis. Response analysis. Okay, तो बेसिकली टाइम रिस्पॉन्स एनालिसिस में क्या है कि हमारे दो तरीके की स्टेट होगी, एक तो ट्रांजिएंट स्टेट होगी और दूसरी क्या होगी, स्टडी स्टेट एनालिसिस। ठीक है, दो टाइप की एनालिसिस होगी, एक हमारी होगी ट्रांजिएंट, दूसरी स्टडी स्टेट एनालिसिस। तो सबसे पहले अगर यहाँ पे बात करें ट्रांजिएंट और स्टडी स्टेट की, तो अगर इसको यहाँ पे इस तरीके से ड्रॉ कर लें, यहाँ पर हमने इनपुट एंड आउटपुट रखा हुआ है, ठीक है, इस एक्सिस पे। उसके बाद हमने ये हमारा टाइम एक्सिस है, ये हमारा है टाइम एक्सिस, ठीक है। अब यहाँ पे क्या, ओके, तो इसमें दो तरीके की हमारे पास एनालिसिस है, एक है ट्रांजिएंट, दूसरी क्या है स्टडी स्टेट। तो ट्रांजिएंट किस चीज़ को बताता है कि नेचर ऑफ रिस्पॉन्स, हमारा जो रिस्पॉन्स है उसका नेचर किस टाइप का है वो बताता है ट्रांजिएंट में। तो इस, इस तरफ हम लिख लेंगे transient, okay, transient state analysis. इस तरफ हम लिख लेंगे स्टडी स्टेट, स्टडी स्टेट, ठीक है। तो ट्रांजिएंट में क्या बताता है, नेचर ऑफ रिस्पॉन्स। मान लीजिए हमारा कुछ इस तरीके से हमारा कुछ इस तरीके से हमारा रिस्पॉन्स का नेचर है, ठीक है। तो ये हमारा बताता है ट्रांजिएंट स्टेट के बारे में। स्टडी स्टेट क्या बताता है, एस्टिमेशन ऑफ मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड का एस्टिमेशन बताता है। तो ये इस तरीके से यहाँ पे आके हमारा क्या हुआ, ग्राफ इस तरीके से आके यहाँ पे ऐसे हो गया, तो ये हमारा मैग्नीट्यूड को डिफाइन कर रहा है। तो स्टडी स्टेट क्या बताएगा, एस्टिमेशन ऑफ मैग्नीट्यूड, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या है, डेफिनेशन लिख लेते हैं फर्स्ट ट्रांजिएंट के लिए, ओके, ट्रांजिएंट स्टेट एनालिसिस, तो ट्रांजिएंट में हमने बताया था क्या चीज़, नेचर ऑफ रिस्पॉन्स के बारे में, तो लिख लेंगे यहाँ पे it deals with the, it deals with the nature of response, nature of response of the system, of the system when subjected to an input, when subjected to an input, ठीक है। ऑब्वियस है इनपुट रहेगा तभी तो हमारा नेचर पता चलेगा कैसा किस टाइप का है, ठीक है। अब सेकेंड है हमारा, यहाँ पे लिख लेते हैं steady state analysis, steady state analysis, ठीक है। तो स्टडी स्टेट एनालिसिस क्या है, हमारी मैग्नीट्यूड से रिलेटेड है, ठीक है। तो लिखेंगे it deals with, it deals with estimation of magnitude, estimation of magnitude of steady state, of steady state error between input and output, ठीक है। तो ये बात हो गई हमारी टाइम रिस्पॉन्स के बारे में, जिसमें हमने ट्रांजिएंट स्टेट, स्टेट एनालिसिस देखी है और स्टडी स्टेट एनालिसिस देखी है। अब हम देखेंगे स्टैंडर्ड टेस्ट सिग्नल के बारे में, तो इसका यूज़ क्या-क्या, कैसे कैसे करना है, वो भी सारी चीज़ें हम देखेंगे इसी के बाद में। अब देखते हैं हम नेक्स्ट स्क्रीन चेंज। अब हम देखेंगे स्टैंडर्ड टेस्ट सिग्नल।
Standard test signal. ये स्टैंडर्ड टेस्ट सिग्नल बेसिकली क्या क्या है जो हमने डिस्कस किया है, sudden input, velocity type, acceleration type, sudden shock, means हमारे रैंप सिग्नल, पैराबोला और ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो देखें कहाँ कहाँ किसका क्या यूज़ है, वो सारी चीज़ें देखेंगे। Then type and order system देखेंगे, वो वो यूज़ हमारा ट्रांजिएंट ये स्टडी स्टेट एरर के लिए यूज़ होता है। तो सबसे पहले टेस्ट सिग्नल में पहला देखेंगे हम sudden input. Sudden input, sudden input में कौन सा सिग्नल आ सकता है? स्टेप सिग्नल, ठीक है। स्टेप सिग्नल हमने सिग्नल सिस्टम में भी डिस्कस किया है, ठीक है। तो ये सडन इनपुट की बात करें तो स्टेप सिग्नल है, ठीक है। और स्टेप सिग्नल हमारा ट्रांजिएंट एनालिसिस के लिए यूज़ करते हैं, ट्रांजिएंट एनालिसिस, transient analysis only, ठीक है। तो ये जो स्टेप सिग्नल है हमारा सिर्फ ट्रांजिएंट एनालिसिस, कभी भी अगर ट्रांजिएंट एनालिसिस है तो वो स्टेप सिग्नल की ही ट्रांजिएंट एनालिसिस होगी, ठीक है। सेकेंड हमारे पास है velocity type input, velocity type input, ठीक है। याद रखेंगे सडन इनपुट का मतलब स्टेप सिग्नल की बात कर रहा है। वेलोसिटी टाइप की अगर इनपुट की बात करें तो कौन सा है? रैंप सिग्नल है। तो वेलोसिटी टाइप इनपुट कभी बात करेगा तो वो रैंप सिग्नल की बात कर रहा है, इसको ध्यान में रखना है, सबका यूज़ होगा, ठीक है। थर्ड हमारा है एक्सेलरेशन टाइप, एक्सेलरेशन टाइप। तो एक्सेलरेशन टाइप की अगर बात करें तो वो किस सिग्नल की बात कर रहा है? पैराबोलिक सिग्नल, पैराबोलिक सिग्नल। ये सारे हमने डिस्कस किए हैं, ठीक है। अब ये जो हम हमने तीनों डिस्कस किए हैं, ये तीनों, ये टाइम रिस्पॉन्स एनालिसिस के लिए है, टाइम रिस्पॉन्स एनालिसिस, ठीक है, टाइम रिस्पॉन्स एनालिसिस, ये तीन सिग्नल। लास्ट सिग्नल हमारे पास है सडन शॉक, सडन शॉक, ये सडन शॉक का मतलब है इम्पल्स सिग्नल, ठीक है। सडन शॉक की कभी बात करें तो ये क्या है हमारा इम्पल्स सिग्नल है, ठीक है। और ये इम्पल्स सिग्नल कहाँ यूज़ होता है, स्टेबिलिटी एनालिसिस के लिए, स्टेबिलिटी एनालिसिस, ठीक है। कहीं भी स्टेबिलिटी एनालिसिस के यूज़ करना है तो वहाँ पे इम्पल्स सिग्नल हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये तो बात हो गई स्टैंडर्ड टेस्ट सिग्नल की। अब बात करेंगे type and order of control system. ये टाइप एंड ऑर्डर इसलिए हम सीखेंगे क्योंकि ये टाइप एंड ऑर्डर से स्टडी स्टेट एरर किस तरीके से फाइंड करना है वो हम देखेंगे, इसलिए सबसे पहले टाइप एंड ऑर्डर जानने की ज़रूरत है। तो अब नेक्स्ट चेंज करते हैं स्लाइड। अब नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे type and order of control system, type and order of control system, ठीक है, type and order of control system. तो ये जो हमारा टाइप ऑर्डर की बात है, कोई ट्रांसफ़र फंक्शन है, ठीक है, उसी के लिए ये हमारा टाइप एंड ऑर्डर फाइंड करे जाएँगे, ठीक है। तो every transfer function, every transfer function representing a representing a control has certain type, has certain type and order, ठीक है। कोई ट्रांसफ़र फंक्शन है तो उसका कोई एक सर्टेन टाइप एंड ऑर्डर होगा, ठीक है, ये बात हो गई। अब क्या है कि टाइप जो है हमारा वो स्टडी स्टेट रिस्पॉन्स एनालिसिस पे डिपेंड है, ठीक है। तो सेकंड पॉइंट लिखेंगे, the steady state analysis, the steady state analysis depends on type of the control system, type of the control system, ठीक है, स्टडी स्टेट हमारी जो एनालिसिस है वो किस पे डिपेंड करेगी, टाइप ऑफ कंट्रोल सिस्टम पे। ठीक है, अब क्या है कि अगर हमें टाइप फाइंड करना है तो उसके लिए हमारे पास ट्रांसफ़र फंक्शन कैसा होना चाहिए, ओपन लूप होना चाहिए। क्लोज्ड लूप से टाइप फाइंड नहीं होता, ओपन लूप से हमेशा टाइप फाइंड होती है। लिखेंगे the type of, the type of control system, the type of control system is obtained, is obtained from open loop, open loop transfer function G S H S. यही हमारा ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन होता है जी एस एच एस। ठीक है, तो ये हम यहाँ पे अंडरलाइन कर दे रहे हैं। ठीक है, टाइप के लिए open loop, open loop transfer function. ठीक है, by observing the, by observing the number of open loop, number of open loop poles occurring at origin, poles occurring at origin. ठीक है, ये बात हो गई। अब हम यहाँ से क्या करेंगे, ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन करके उसकी टाइप किस तरीके से डिफाइन करनी है उसको हम यहाँ पे करेंगे। तो नेक्स्ट स्लाइड चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पे चेंज करना पड़ता है इसको बार बार। अब यहाँ से देखेंगे, अगर हम एक ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन अगर हम बनाएं यहाँ पे, let G S H S, G S H S, ये हमारा क्या है, ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन है। तो कोई ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन हम मान लेते हैं जिसमें ये हमारा के क्या है, गेन है, वन प्लस टी ए एस, ये हमारा क्या है, जीरोज है, इसकी पावर में पी, One plus T one T one S, ठीक है। ये हमारा क्या है, ये पोल है, ये जीरोज है, ये हमारे गेन है, ठीक है। अब यहाँ से हम देखेंगे कि किस किस तरीके से type zero, type one, type two, ठीक है, कैसे ओपन लूप से फंक्शन बनते हैं। अगर यहाँ पे हम p की वैल्यू को चेंज करते जाएं, लाइक अगर हम p की वैल्यू यहाँ पर ज़ीरो पुट कर दें, ओके, तो जब p की वैल्यू यहाँ ज़ीरो हो जाएगी तो ये हमारा क्या कहलाएगा, type zero system, type zero system, ठीक है। ये इस तरीके से ये वाली वैल्यूज़ जो है इस तरीके से, ये इस पोल के अलावा एक वैल्यूज़ ऐसी होनी चाहिए जहाँ पे अगर पावर में ज़ीरो है तो वो टाइप ज़ीरो हो जाएगा। अगर p equal to one है, ठीक है, p equal to one का मतलब क्या है, यहाँ पे s है। अगर p की जगह ज़ीरो का मतलब क्या है, यहाँ पे वन है, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा टाइप वन सिस्टम, ठीक है। उसके बाद अगर p की वैल्यू यहाँ पे हो जाए टू तो वो क्या कहलाएगा, टाइप टू सिस्टम, ठीक है। अगर इसी तरीके से p equal to N हो जाए then क्या कहलाएगा, टाइप एन सिस्टम, ठीक है। तो ये चीज़ें समझ आए। अगर हमेशा open loop transfer function G S H S है, उसमें क्या है कि ये हमारा ज़ीरोज़ है, ये हमारा पोल है, इस ब्रैकेट के अलावा यहाँ पे कोई एस है, ओके। अगर वहाँ एस पे अगर पावर में ज़ीरो है, उसका मतलब क्या हुआ, किसी के पावर में ज़ीरो का मतलब क्या हुआ, वैल्यू वन हो गई, ओके, तो मतलब टाइप ज़ीरो है। अगर यहाँ पावर में वन है मतलब एस है तो क्या है, टाइप वन है। अगर यहाँ पे एस स्क्वायर है तो टाइप टू है, एस यहाँ पे अगर क्यूब है तो टाइप थ्री है। इसी तरीके से अगर यहाँ पे एन है तो पावर में एन है तो क्या है, टाइप एन सिस्टम है, ठीक है ये बात। अब यहाँ पे हम बात करते हैं, हमने अभी बात की है स्टडी स्टेट की, अब हम बात करते हैं ट्रांजिएंट की। जिस तरीके से स्टडी स्टेट की बात की हमने कि स्टडी स्टेट डिपेंड करता है टाइप पे, और टाइप हम फाइंड करते हैं ओपन लूप ट्रांसफ़र फंक्शन से। अब उसी तरीके से ट्रांजिएंट की बात करते हैं। ट्रांजिएंट हमारा जो डिपेंड करेगा वो ऑर्डर पे, कंट्रोल सिस्टम के ऑर्डर पे डिपेंड करेगा। तो यहाँ हम लिख लेते हैं, the transient state The transient state state analysis analysis depends on depends on order, order को अंडरलाइन कर लेंगे, order of control system, control system, ठीक है। ट्रांजिएंट स्टेट की हमारी जो है ट्रांजिएंट स्टेट, ये जो हमारा डिपेंड किस पे करता है, ऑर्डर पे। स्टडी स्टेट किस पे डिपेंड करेगा हमारा, टाइप पे। तो ये चीज़ें हम याद रखेंगे। और टाइप हमेशा ओपन लूप ट्रांसफ़र फंक्शन से फाइंड की जाती है। और ऑर्डर कि-, किससे फाइंड करेंगे, ऑर्डर फाइंड करेंगे क्लोज लूप ट्रांसफ़र फंक्शन से, ठीक है। सेम तरीके का है, वहाँ स्टडी स्टेट था तो टाइप था, यहाँ ट्रांजिएंट है तो ऑर्डर है, तो ऑर्डर है तो अब ऑर्डर कैसे फाइंड होगा, the order of control system system is obtained obtained from closed loop transfer function, closed loop transfer function, ठीक है। क्लोज्ड लूप को हम अंडरलाइन कर लेंगे। ऑर्डर के लिए क्लोज्ड लूप करेंगे अगर ऑर्डर फाइंड करना है, अगर टाइप फाइंड करनी है तो ओपन लूप करेंगे, ठीक है। स्टडी स्टेट जब रहेगा तो टाइप पे डिपेंड करेगा, यहाँ ट्रांजिएंट है तो ऑर्डर पे डिपेंड करेगा। क्लियर है। अब यहाँ से एक क्वेश्चन कर, करते हैं, स्लाइड चेंज करके। ओह सॉरी, स्क्रीन सेलेक्ट कर लिया, कलर। तो एक क्वेश्चन यहाँ पे लिखते हैं। ये क्वेश्चन हमारे पास दिया हुआ है ten S plus one divided by S square S square S plus five, ठीक है। ये हमारा एक सिस्टम है, ये इस तरीके से ये हमारा सिस्टम है। इधर से हमारा इनपुट है, इधर आउटपुट है सी एस, ये हमारा है फीडबैक, ठीक है।
ये हमारा यहाँ पे आर एस इनपुट है, ठीक है। यहाँ पे ये मिक्सर है, ठीक है, यहाँ से फीडबैक आता है, फिर एरर को क्या करता है, कंपेयर करता है इनपुट से, उसके बाद फिर फर्दर आगे बढ़ता है, अदरवाइज कैंसिल हो जाता है। तो अब यहाँ पे बेसिकली हमें देखना है कि ये वाला हमारा, ये वाली वैल्यूज़ क्या कहलाती है, जी एस की वैल्यू कहलाती है, फॉरवर्ड पाथ गेन, ठीक है। तो जी एस, अब जी एस एच एस की वैल्यू कितनी लेंगे, जी एस, यहाँ पे फीडबैक में एच एस की वैल्यू होती है, फीडबैक में कुछ नहीं दिया हुआ है, तो क्या होगा, एच एस की वैल्यू वन है, तो जी एस एच एस की वैल्यू क्या हुई, जी एस की वैल्यू ये है, तो लिख लेंगे ten S plus one divided by S square S plus five. ये हो गई हमारी क्या, जी एस की वैल्यू, एच एस की वैल्यू इंटू वन कर देंगे, तो वन का कोई मतलब नहीं है यहाँ पे, ठीक है। अब ये हमें बताना है कि टाइप कौन सा है। तो अब यहाँ पे क्या है, एस के पावर में टू है, एस के पावर में टू का मतलब क्या हुआ, टाइप टू है ये हमारी। एस के पावर वन रहता तो टाइप वन होती, एस के पावर यहाँ पे थ्री होता टाइप थ्री, जितना एस के पावर वो हमारी टाइप कहलाती। अब हमें ये टाइप फाइंड, अगर हमें ऑर्डर फाइंड करना है तब हम क्या करेंगे, अगर हमें ऑर्डर फाइंड करना है तो क्या करेंगे, क्लोज्ड लूप कंट्रोल सिस्टम बनाएंगे। ये तो हमारा ओपन लूप सिस्टम है, अब क्लोज्ड लूप कंट्रोल सिस्टम बनाना है तो वन प्लस यहाँ पे ऐड कर देंगे तो वो क्लोज्ड लूप कंट्रोल सिस्टम बन जाएगा। तो one plus G S H S करेंगे, इसी को वन प्लस, जब हम one plus G S H S कर देते हैं इसी को कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन भी बोलते हैं। ये हमारा है ओपन लूप है ट्रांसफ़र फंक्शन, ठीक है, और उससे जब हम यहाँ पे वन ऐड कर देते हैं तो ये हमारा क्या कहलाता है, क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम कहलाता है। इसी को हम कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन भी बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे वन ऐड कर दिया हमने, यहाँ पे वन प्लस ये वाली वैल्यूज़ में ten S plus one divided by S square S plus five, ठीक है। तो अब यहाँ से ये, ये वाली वैल्यूज़ को इसको इस तरह मल्टीप्लाई करेंगे और अंदर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा यहाँ पे क्या, S cube plus five S square plus ten S plus ten equal to zero. अब यहाँ पे बताना है ऑर्डर। ऑर्डर अब बताने के लिए यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा पावर इन सब में सबसे ज़्यादा पावर किस पे है, इस पे है, तो ये हमारा बताएगा ऑर्डर। तो ऑर्डर कितने हैं, ऑर्डर थ्री। तो ये जो हमारा क्या था, जो ट्रांसफ़र फंक्शन था उसमें हमारी टाइप क्या थी, टाइप थी टू, ऑर्डर क्या था, ऑर्डर थी थ्री। ऑर्डर थ्री निकालने, ऑर्डर निकालने के लिए क्या करेंगे, ओपन लूप जो दिया हुआ है ट्रांसफ़र फंक्शन उसमें वन ऐड करेंगे। वन ऐड करने के बाद में इस तरफ मल्टीप्लाई करने के बाद जो वाली वैल्यू ऊपर में आएगी, जैसे इसको हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई किया तो ये क्या हुआ, S square S plus five plus ten S plus one, नीचे ये जो S square S plus five बचेगा उसको हम कुछ नहीं करेंगे, सिर्फ जो ऊपर वाली इक्वेशन आएगी वो हमारी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन, उसी से हम ये वाली वैल्यूज़ लिए हैं, ठीक है, इक्वल ज़ीरो करके, ओके। उसके बाद S cube square S, S के पावर ज़ीरो, तो जो सबसे हायर यहाँ पे पावर रहेगी वो हमारी क्या कहलाती है, वो हमारी कहलाती है ऑर्डर। तो ये हमारी क्या हो गई, ऑर्डर थ्री। क्लियर है। अब अगर बात है, अगर हमें टाइप अगर फाइंड करनी है, ठीक है, एक पॉइंट है यहाँ पे कि अगर हमें टाइप फाइंड करना है तो उसके लिए गेन हमारा यूनिटी होना चाहिए, ठीक है। तो इसको हम यहाँ कहीं लिख लेते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं ऊपर में, ठीक है, to find type, to find type of control system, type of control system, ठीक है, the gain of the gain of the feedback element, feedback element, element should be, should be unity, that is H S equal to one, ठीक है। अगर हमें टाइप फाइंड करनी है, ठीक है, तो गेन हमारा क्या होना चाहिए, यूनिटी होना चाहिए, ये बात हमें ध्यान रखनी है। क्लियर है। तो ये बात हो गई। अब अगर हमें यहाँ पे स्टडी स्टेट एरर फाइंड करनी है, न्यूमेरिकल्स तो आगे कराएँगे, अभी स्टडी स्टेट एरर कैसे फाइंड करते हैं वो हम देखेंगे। तो स्लाइड चेंज कर लेते हैं। अब हम फाइंड करेंगे स्टडी स्टेट एरर के बारे में। तो स्टडी स्टेट एरर के लिए क्या है कि मान लीजिए यहाँ पे ये हमारा फॉरवर्ड पाथ है, मान लीजिए जी एस, ठीक है, ये हमारा मिक्सर है, यहाँ पे हमारे इनपुट है आर एस, ठीक है, ये हमारा ई एस है, ये हमारा आउटपुट सी एस है, ये हमारा फीडबैक है एच एस, ठीक है। तो अब यहाँ पे ई एस ये हमारा क्या कहलाता है, स्टडी स्टेट एरर, ठीक है। तो अब स्टडी स्टेट एरर के लिए अगर ई एस लिखना हो तो ई एस हम क्या लिखेंगे, E S equal to R S minus B S. ये जो हमारा क्या है, ये इधर से बी एस यहाँ पे फीडबैक में ये जो आ रहा है वो हमारा बी एस कहलाता है। तो R S minus B S ये क्या है, बेसिकली एरर। इन दोनों में कंपैरिजन करते हैं, अगर उसकी वैल्यू कुछ आती है इसका मतलब एरर मिल रहा है, ठीक है। इनपुट और जो फीडबैक से आ रहा है उसका क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं। अगर मान लीजिए इसकी वैल्यू इनपुट हमने तीन दिया था, फीडबैक में भी वन आया, तो थ्री माइनस वन कितना हुआ, टू हुआ, मीन्स एरर हमारे पास अभी है। अगर ये इनपुट थ्री था, फीडबैक पे भी ये वाला बी एस थ्री आ गया, तो थ्री माइनस थ्री ज़ीरो, इसका मतलब एरर हमारे पास अब नहीं है। तो इसलिए ये हम चेक करेंगे स्टडी स्टेट एरर, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, इनपुट है, और ये क्या है हमारा बी एस आउटपुट, ठीक है। अब E S equal to R S minus C S H S, C S into H S क्या होगा, बी एस होगा, ओके। अब क्या करेंगे, यहाँ पे एक और चेंजेस करेंगे ताकि हम, हमें जो रिक्वायरमेंट है वो हम फाइंड करें। माइनस, अब क्या करेंगे, सी एस की जगह हम क्या लिख सकते हैं, सी एस की जगह लिख सकते हैं E S into G S. C S की जगह हम लिखेंगे E S into G S into H S. अब ई एस वाले इसको पार्ट को इस तरफ लेके आएंगे, ठीक है, और इस तरफ ले आने के बाद ई एस कॉमन लेंगे तो one plus G S H S बचेगा, E S one plus G S H S equal to R S. यहाँ आर एस है, इसको इस तरफ हम ले आए हैं। अब ई एस यहाँ से वैल्यू फाइंड कर लेंगे तो क्या आएगा, ई एस आ रहा है R S upon one plus G S H S, ठीक है। तो इसको हम ब्रैकेट क्लोज कर लेंगे।
ये इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम एरर रेशियो, इसको हम बोलते हैं एरर रेशियो, ठीक है। ये है हमारा एरर रेशियो। अब अगर स्टडी स्टेट एरर फाइंड करनी है तो स्टडी स्टेट एरर के लिए क्या करेंगे, limit t tends to infinity करेंगे ई टी, ठीक है। ये हमारा एस डोमेन में है तो हमने क्या किया है, स्टडी स्टेट एरर निकालनी है टाइम डोमेन में, हमने इसको लिखा। अब इस पे हम क्या करेंगे, इस पे अप्लाई करेंगे final value theorem, applying, applying final value theorem. तो जो फाइनल वैल्यू थ्योरम अप्लाई करेंगे तो फाइनल वैल्यू थ्योरम में क्या होता है, जब टाइम डोमेन में टी टेंड्स टू इन्फिनिटी होता है तो एस डोमेन में हम फाइनल वैल्यू थ्योरम अप्लाई कर रहे हैं तो एस डोमेन में आएँगे टाइम डोमेन से, तो अब इन्फिनिटी है तो वहाँ पे एस डोमेन में क्या हो जाएगा, एस डोमेन में ज़ीरो हो जाएगा। और टाइम डोमेन में ई टी है तो हमारे फाइनल वैल्यू अप्लाई करने के बाद एस डोमेन में क्या हो जाएगा, एस ई एस हो जाएगा, ठीक है। ये हमने सीधा यहाँ से फाइनल वैल्यू थ्योरम अप्लाई किया है। अब यहाँ से क्या करेंगे, steady state error limit S tends to zero S E S की जगह ये वाली वैल्यूज लिख देंगे, R S divided by one plus G S H S, ठीक है, ये हमारा हो गया। अब ये वाला आर एस जो है हमारा वो क्या है, type of the input, type of the input. और स्टडी स्टेट एरर इन्हीं दो चीज़ों पे चेंज होगी, एक टाइप ऑफ द इनपुट, दूसरा टाइप ऑफ द सिस्टम। ये हमारे कहलाते हैं type of the system, type of the system, ठीक है। तो स्टडी स्टेट एरर जो है हमारी किस पे डिपेंड होगी, type of the input and type of the system. अगर सिस्टम हमारा मान लीजिए टाइप ज़ीरो है, type one, type two, type three, तो उससे स्टडी स्टेट एरर चेंज होगी, ठीक है। अगर हमारा इनपुट डिफरेंट डिफरेंट है, मीन्स क्या है, कभी हमारे पास यूनिट स्टेप हो, कभी रैंप हो, कभी पैराबोला टाइप इनपुट हो, तो उससे भी स्टडी स्टेट एरर हमारी क्या होती है, चेंज होती है, ठीक है। एक बात ये है। दूसरा चीज़ ये है, ये चीज़ें, ये फॉर्मूले याद रखना है, ये, ठीक है, बाद में याद रखने की भी ज़रूरत नहीं होगी, शॉर्ट ट्रिक बताएँगे तो उसमें याद भी नहीं करना है। तो steady state error proportional to, ये क्या है, one by G S form में आ रहा है, proportional to one by G S. ये जी एस हमारा क्या कहलाता है, गेन। मीन्स अगर हमारा गेन इंक्रीज जितना इंक्रीज करेगा स्टडी स्टेट एरर उतनी ही डिक्रीज करेगी। ये हमारा क्या कहलाता है, ये हमारा कहलाता है गेन। तो गेन जितना इंक्रीज करेगा स्टडी स्टेट एरर डिक्रीज करेगी। तो हमें स्टडी स्टेट एरर कहीं पे भी अगर डिक्रीज करनी है तो हमें गेन को हमेशा इंक्रीज करना होगा, ठीक है। कितना इंक्रीज करना होगा वो भी डिपेंड करता है कि हमारा टाइप कैसा है, means type of the system कैसा है, टाइप ऑफ द इनपुट, हमारे इनपुट का टाइप किस टाइप से है। तो वो सारी चीज़ें हम अभी नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, जिसमें हम अगर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लिए स्टडी स्टेट एरर क्या आती है, टाइप सिस्टम के टाइप के लिए, और डिफरेंट टाइप ऑफ इनपुट अगर हम चेंज करें तो उसके लिए स्टडी स्टेट एरर क्या आती है, वो सारी चीज़ें हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो please like share and subscribe ज़रूर करें। Thank you.